मेरे प्रिय मित्रों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे अल्पसंख्यक संस्थानों के लिए तैयार किए गए उन मानकों पर चर्चा करने जा रहा हूं जो supreme court ने अभी स्थापित किए हैं, अल्पसंख्यक संस्थानों के मानक। कुछ दिनों पहले अखबारों में एक खबर बहुत प्रोमिनेंटली आई थी, अखबारों के मुख्य पृष्ठ पर, और आनी भी थी, और इस पर बाकायदे एडिटोरियल कमेंट भी लिखे गए। सबसे पहले हम ये समझ लें कि इस खबर में ऐसी कौन सी बात है जो खबर पढ़ने वालों के मन में एक प्रकार के भ्रम की स्थिति पैदा कर देती है। और जब लोगों ने इस खबर को पढ़ा और पढ़ने के बाद जब मैंने उनसे बातचीत की तो मैंने देखा कि वो भ्रम की स्थिति में है। भ्रम की स्थिति में इस मायने में है कि उन्हें यह लगता है कि supreme court ने जो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय है वह अल्पसंख्यक संस्थान है या नहीं है, इसके मानक तय कर दिए हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। हाँ, ये बात जरूर है कि supreme court ने ये जो मानक तैयार किए हैं ये उस समय तैयार किए हैं जब supreme court इस विषय पर सुनवाई कर रहा था। सुनवाई करने के बाद जब डिसीजन दे रहा था कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय मूलतः अल्पसंख्यक विश्वविद्यालय है या नहीं है। इसका मतलब है कि अभी उसने मुस्लिम विश्वविद्यालय अल्पसंख्यक है या नहीं है इसके बारे में कोई फैसला नहीं दिया है। यह फैसला टल गया है। तीन जजों की पीठ अब इस पर विचार करेगी और विचार करते समय, यह सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और विचार करते समय supreme court ने जो मानक तय किए हैं और उनके आधार पर वह अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय का मूल्यांकन करेगी और मूल्यांकन करने के बाद इस बात का फैसला सुनाएगी कि इनफैक्ट अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अल्पसंख्यक विश्वविद्यालय या कह लीजिए अल्पसंख्यक संस्थान है या नहीं। राइट? मेरी समझ से अब आपके दिमाग में कोई भ्रम नहीं रह गया होगा। दोस्तों, हम थोड़ी सी इसके बैकग्राउंड में जाते हैं। आपको शायद मालूम होगा, हिस्ट्री जब आप पढ़ते हैं modern history की, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना हमारे स्वतंत्रता सेनानी sir sayed ahmad khan ने सन 1875 में की थी और उस समय इसका नाम था Mohammedan Anglo Oriental College. Right? 1920 में फिर एक अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया और उस अधिनियम के पारित होते ही दो बदलाव हुए। एक तो इसका नाम हो गया अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय और दूसरा इसे विश्वविद्यालय का दर्जा मिल गया। ये बात है 1920 की, राइट?
उन्नीस सौ सड़सठ में एक डिसीजन आया जिसमें supreme court ने यह माना कि जो aligarh muslim विश्वविद्यालय है, इसकी स्थापना चूंकि केंद्रीय कानून के अंतर्गत की गई है, इसलिए इसे अल्पसंख्यक संस्थान का दर्जा नहीं दिया जा सकता। राइट, यहां से बात शुरू हुई। सच पूछे तो इन्हीं संदर्भों को लेकर के supreme court में सुनवाई चल रही थी कि ये जो aligarh muslim विश्वविद्यालय है, इसे अल्पसंख्यक संस्थान माना जाए या न माना जाए। मेरी समझ से यहां बात क्लियर हो गई होगी। supreme court ने क्या कहा, मैं एक दो बातें आप सबके सामने रखना चाहूंगा। supreme court की बातें, इन्हें आप ध्यान से सुनिएगा। मैं सीधे supreme court के शब्द आपके सामने इसलिए रखता हूं क्योंकि उनके शब्दों में व्यापकता होती है और चूंकि मामला थोड़ा सा law का होता है, संविधान का होता है, इसलिए जरूरी है कि हम उनके शब्दों में कोई हेर फेर न करें। कोशिश करें कि उनके शब्दों को ज्यों की त्यों ध्यान से सुने और फिर उसे समझने की कोशिश करें। देखिए, chief justice of supreme court ने क्या कहा है। उन्होंने कहा है कि संविधान का अनुच्छेद तीस अल्पसंख्यकों से भेदभाव न करने की गारंटी देता है। मैं यहां आपको याद दिलाना चाहूंगा कि संविधान के अनुच्छेद तीस की चर्चा मैंने इससे ठीक पहले जो उत्तर प्रदेश में मदरसे चल रहे हैं उनके बारे में जो supreme court का डिसीजन था उस संदर्भ में की थी। यानी कि क्योंकि दो दो घटनाएं अनुच्छेद तीस से जुड़ी हुई हैं, तो फिलहाल आप मान करके चलिए कि जो अनुच्छेद तीस है आने वाले एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हो गया है, अनुच्छेद तीस। मैं फिर से सीजेआई के जो वर्ड्स हैं वो पढ़ रहा हूं। संविधान का अनुच्छेद तीस अल्पसंख्यकों से भेदभाव न करने की गारंटी देता है। हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि कोई धार्मिक समुदाय शिक्षण संस्थान स्थापित कर सकता है। कोई धार्मिक समुदाय, याद रखिए कि यहां धार्मिक समुदाय शब्द का प्रयोग किया गया है। जब हम अल्पसंख्यकों की बात करते हैं तो अल्पसंख्यकों को दो आधारों पर विभाजित किया गया है। एक है धार्मिक अल्पसंख्यक और दूसरे है भाषाई अल्पसंख्यक। धार्मिक अल्पसंख्यक किन किन को माना गया है? देखिए, जब आप सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी करें तब इस तरीके से लगातार आपको रिवीजन भी करते चलना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं कि सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में क्वेश्चन सीधे सीधे नहीं आते। हो सकता है कि प्री एग्जामिनेशन में यही सीधा सा प्रश्न पूछ लिया जाए कि इनमें से कौन समुदाय अल्पसंख्यक में नहीं आता है, राइट? तो जो धार्मिक समुदाय अल्पसंख्यक में आते हैं उनके नाम है मुस्लिम, ईसाई, बौद्ध, सिख, पारसी और जैन। ये धार्मिक अल्पसंख्यक वर्ग हैं। हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि कोई धार्मिक समुदाय शिक्षण संस्थान स्थापित कर सकता है।
पर वही समुदाय उसका प्रशासन देखे, यह जरूरी नहीं। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात कही है, पर वही समुदाय उसका प्रशासन देखे, यह जरूरी नहीं। किसी संस्थान की स्थापना सरकार द्वारा तय नियमों से होती है। aligarh muslim university अल्पसंख्यक संस्थान होने का दावा दायर कर सकती है। यानी कि जो aligarh muslim university का जो दावा है, फिलहाल उसके पास ऐसा दावा करने का अधिकार है। अब उसका अधिकार कितना सही है, कितना गलत है, उसे अब supreme court तय करेगी। फिलहाल उसे तय नहीं किया गया है। अब आप देखिए कि नेक्स्ट पॉइंट क्या है। संस्थान सिर्फ इसलिए अल्पसंख्यक दर्जा नहीं खो सकता कि उसकी स्थापना कानून से हुई है। यह देखा जाना चाहिए कि स्थापना किस उद्देश्य से और किसने की। देखिए, supreme court ने जो 1969 में जो डिसीजन दिया था और जिसके तहत उसने इसके अल्पसंख्यक का दर्जा खत्म कर दिया था, उसके पीछे उसका तर्क यही था कि इसकी जो स्थापना हुई है वो केंद्रीय कानून के तहत हुई है। उसे ही यहाँ supreme court क्लियर कर रहा है अभी कि संस्थान सिर्फ इसलिए अल्पसंख्यक दर्जा नहीं खो सकता कि उसकी स्थापना कानून से हुई है। यह देखा जाना चाहिए कि स्थापना किस उद्देश्य से और किसने की, जमीन किसने दी, प्रशासन कौन चला रहा है। जरूरी नहीं कि स्थापना केवल अल्पसंख्यक समुदाय के लिए ही की गई हो, ये जरूरी नहीं है। जैसे अगर हम aligarh muslim university की बात करें तो जहां तक मुझे ध्यान आ रहा है कि वहां पैंतीस हजार से ज्यादा स्टूडेंट अध्ययन कर रहे हैं और बाकायदे वहां सभी धार्मिक समुदाय के लोगों को दाखिला लेने की अनुमति है। ऐसा नहीं है कि वहां केवल मुस्लिम समुदाय के स्टूडेंट ही शिक्षा प्राप्त करेंगे। इसलिए उन्होंने कही कि ये जरूरी नहीं है कि उसकी स्थापना केवल अल्पसंख्यक समुदाय के लिए ही की गई हो। तो दोस्तों, अब जो मानक तय किए गए हैं उन मानकों को थोड़ा सा हम देख लेते हैं। बहुत ही संक्षिप्त रूप में देखेंगे, उसके विस्तार में जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब हमें supreme court के डिसीजन की प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। जब supreme court का डिसीजन आएगा तब डेफिनेटली उस समय supreme court जो भी निर्णय लेगा, उसने कैसे ये निर्णय लिए हैं उसके आधार बताएगा और तब हम उन्हें जानेंगे तो बेहतर होगा। लेकिन फिर भी उसकी एक झलक हमें यहां प्राप्त कर लेनी चाहिए। संस्थान स्थापित करने का विचार, उद्देश्य और कार्यान्वयन को देखा जाएगा और वह संतुष्ट करने वाला होना चाहिए।
नंबर टू, अल्पसंख्यक संस्थान की स्थापना का विचार हर हाल में अल्पसंख्यक समुदाय के व्यक्ति या समूह की ओर से आया होना चाहिए। जैसा कि मैंने कहा कि sir sayed ahmad khan ने अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी और उनका उद्देश्य यही था कि इस कॉलेज से जो मुस्लिम समुदाय के जो स्टूडेंट हैं वो मॉडर्न एजुकेशन प्राप्त करेंगे और मॉडर्न एजुकेशन प्राप्त करके सरकार के बहुत अच्छे अच्छे पदों तक पहुंचेंगे। ये उनका उद्देश्य था। नेक्स्ट है, स्थापित किया गया शैक्षणिक संस्थान प्रभावी तौर पर अल्पसंख्यक समुदाय के लाभ के लिए होना चाहिए। नेक्स्ट है फ्रेंड, अल्पसंख्यक संस्थान स्थापित करने के विचार के कार्यान्वयन के लिए अल्पसंख्यक समुदाय के सदस्यों द्वारा कदम उठाया गया हो। जो लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है शैक्षणिक संस्थान का प्रशासनिक ढांचा अल्पसंख्यक चरित्र का होना चाहिए। तो ये पांच बहुत ही महत्वपूर्ण मानक हैं जो supreme court ने तय किए हैं। अब इन मानकों के आधार पर तीन सदस्यीय जो बेंच है उसे फैसला करना है कि वस्तुतः जो aligarh muslim university है वह अल्पसंख्यक संस्थान है या नहीं है। दोस्तों, अब लास्ट में मैं आपको एक खबर देना चाहूंगा। कुछ दिनों से अखबारों में आप पढ़ रहे हैं कि सी ओ पी ट्वेंटी नाइन जो जलवायु परिवर्तन से संबंधित है उसकी बैठक अजरबैजान के बाकू शहर में ग्यारह से बाईस नवंबर तक हो रही है। ग्यारह से बाईस नवंबर। इस दौरान डेफिनेटली अखबारों में इसके बारे में काफी कुछ आता रहेगा सम्मेलन के बारे में। मेरा सजेशन है कि प्लीज आप जो भी रिपोर्ट इस सम्मेलन के बारे में आती हों उन्हें ध्यान से पढ़ें। ऐसा करके आप पाएंगे कि जलवायु परिवर्तन जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टॉपिक ही नहीं है बल्कि एक तरह का चैप्टर है, उस पर आपकी बहुत अच्छी पकड़ बन जाएगी। फिलहाल इस सम्मेलन में जो सबसे महत्वपूर्ण विषय है वो ये है कि इसके लिए धन कहां से लाया जाए, खासकर विकासशील देशों को कहां से धन उपलब्ध कराया जाए कि वे जलवायु परिवर्तन को रोकने में मददगार सिद्ध हो सके। तो दोस्तों, आज के इस विषय के बारे में बस इतना ही और अब डेली ऑडियो लेक्चर को समाप्त करते हैं। नमस्कार।